हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल the Ken India में। तो दोस्तों, आज सीईटी को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आई है। कल HSSC के नए चेयरमैन हिम्मत सिंह ने शपथ ले ली थी। इसको लेकर उन्होंने क्या बयान दिया और उनकी आगे क्या रणनीति होगी, इसको लेकर हरियाणा के मुख्यमंत्री भी वहां पर मौजूद थे, उन्होंने भी क्या कहा, तो चलिए दोस्तों इस पर बात करते हैं। ये आज की न्यूज़पेपर की कटिंग है। इसमें आप देख सकते हैं हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी डी की भर्तियों पर फिलहाल संशय, मगर पाँच दिनों तक स्थिति हो सकेगी सख्त स्पष्ट। आयोग अभी तय करेगा कि पुनर्विचार याचिका दायर करें या सुप्रीम कोर्ट में जाएं। आयोग के अध्यक्ष हिम्मत सिंह ने दैनिक सवेरा के साथ हुई विशेष बातचीत में क्या कहा, तो दोस्तों पूरी खबर न पढ़कर मैं आपको जो मेन मेन पॉइंट है वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पर तो सबसे पहले देख लीजिए कि दो चार पाँच दिन में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। यानी कि दैनिक सवेरा न्यूज़पेपर वालों ने इन्होंने से पूछा कि भर्ती की स्थिति कब तक स्पष्ट हो जाएगी या यूं ही बनी रहेगी, तो अध्यक्ष ने जवाब दिया, मैं यह नहीं कह सकता कि ऐसा ही रहेगा, डिस्कशन के बाद सारी चीज़ें संभव हो जाएंगी। जब तक कुछ स्पष्ट नहीं हो जाता ना तो रिजल्ट घोषित कर सकते हैं ना कुछ और। उनका कहना यह है कि जब हम इस पर विचार कर रहे हैं कि हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया उस पर पुनर्विचार याचिका दर्ज की जाए या सुप्रीम कोर्ट में जाए, यह तब तय होगा। इसको लेकर जो हाई कोर्ट ने फाइनल ऑर्डर जारी किया था, यानी कि जो हाई कोर्ट का फैसला था उसको लेकर वो केस स्टडी कर रहे हैं। तो केस में जो तथ्यात्मक स्थिति है वो पता चलने के बाद में ही आगे की रणनीति तैयार की जा सकेगी। इसलिए उन्होंने बताया कि न्यूज़पेपर वालों ने पूछा कि बच्चे पूछ रहे हैं कि भर्ती की वर्तमान परिस्थितियां बनी हुई है, क्या अब भी बनी रहेगी? तो अध्यक्ष ने कहा बच्चे दोनों साइड के हैं, यानी कि कुछ बच्चे पाँच नंबर हटवाने के पक्ष में है और कुछ नंबर पाँच नंबर लागू करवाने के पक्ष में है। दैनिक सवेरा ने पूछा कि इसका मतलब तो ऐसी स्थिति बनी रहेगी। इस पर अध्यक्ष ने कहा कि दो चार दिन या पाँच दिन में सभी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, इसके बाद में हम आगे की रणनीति तैयार कर लेंगे। इसको लेकर यहाँ पर ब्लू कॉलम में भी बताया कि अभी देख रहे हैं कि रिव्यू में चाहिए या सुप्रीम कोर्ट में, यानी कि इसमें मेन मेन मुद्दा यही बताया गया है कि HSSC के नए चेयरमैन हिम्मत सिंह से पूछा गया कि आगे की क्या रणनीति होगी, किस प्रकार भर्तियां होगी और जो पाँच नंबर को दिया गया फैसला उस पर क्या कहना चाहेंगे। तो इसको लेकर भी कहा है कि जो पुरानी भर्तियां के रिजल्ट जारी किए उनमें पाँच नंबर ऐड नहीं किए गए, इसलिए उन पर कोई खतरा नहीं है। लेकिन ये हाई कोर्ट के फैसले पर विचार कर रहे हैं कि इस पुनर्विचार याचिका दर्ज की जाए इस मामले पर या सुप्रीम कोर्ट जाया जाए। इसको लेकर दोस्तों आपकी क्या राय है, यदि सरकार और HSSC सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तो भर्ती लटक सकती है या नहीं, हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। इसके अलावा हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह का यह कहना है, कि हम जल्द ही सर्वोच्च न्यायालय जाएंगे, न्यायालय युवाओं को न्याय सुनिश्चित करने के लिए पुरजोर वकालत करेंगे। सरकार सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंकों की अपनी नीति लागू करने पर अड़ी है। यानी कि सरकार की तरफ से हरियाणा के सीएम नायब सिंह का कहना है कि हम हमारी तो कोशिश यही है कि सामाजिक आर्थिक मापदंड के जो अंक दिए जाते हैं उन्हें पुनर्लागू करवाया जाए। हाई कोर्ट के फैसले को हम नहीं मानते, इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। इन्होंने जो मुख्य बात कही वो इस यहाँ पर देख सकते हैं कि दैनिक सवेरा ने पूछा कि सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, पूछा कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और उन्होंने कहा कि इसका इंतज़ार करेंगे, तो क्या तब तक भर्ती रुकी रहेगी, ये भर्तियां चलेगी कैसे? इस पर मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने जवाब दिया, देखिए हम अदालत में फाइल कर रहे हैं और जल्द इसका निर्णय आ जाएगा। यानी कि केस को फाइल करेंगे सुप्रीम कोर्ट में और सरकार ने पूरा मन बना लिया है सुप्रीम कोर्ट जाने का और केस लड़ेंगे। हमारा यही भी उसी के अंदर है, बच्चों की प्रक्रिया तहत नहीं आई उन सबको भर्ती के अंदर लेंगे। यानी कि जो बच्चे सीईटी के अंडर में अंदर नहीं आ पाए चार गुना में, उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लेने की कोशिश करेंगे। परंतु कांग्रेस जिस प्रकार इस बात का दुष्प्रचार कर रही है कि जिस प्रकार बोल रहे हैं कि यह युवाओं के साथ भविष्य के साथ खिलवाड़ है, कोई खिलवाड़ नहीं है। मैं बड़े विश्वास के साथ कह रहा हूँ कि दैनिक सवेरा ने पूछा कि आपने जो पचास हज़ार और भर्तियों की बात कही, क्या वो पहले से चल रही भर्ती है या अलग है? इस पर मुख्यमंत्री ने जवाब दिया, हाँ, अतिरिक्त पचास हज़ार है। ये पचास हज़ार भर्तियाँ हम करेंगे, कुछ दिनों के भीतर ही हो जाएंगी वे, उसकी प्रक्रिया चली हुई है। युवाओं को सम्मान हमारी सरकार ने जो दिया है, आज तक इतिहास में किसी भी सरकार ने नहीं दिया। हिम्मत सिंह उस विश्वास को और आगे बढ़ाने का काम करेंगे। यानी कि इसके अलावा हरियाणा के मुख्यमंत्री ने कहा है कि पचास हज़ार और भर्तियां करेंगे। इलेक्शन का टाइम नज़दीक है, इसलिए काम को गति दी जाएगी, जल्दी से जल्दी भर्तियां जल्दी से जल्दी पूरी करने की कोशिश की जाएंगी। इसलिए दोस्तों अपनी तैयारी जारी रखें। हो सकता है जुलाई अगस्त में आपके एग्ज़ाम करवा लिए जाएं बचे हुए ग्रुपों के। और इसके अलावा बात करें तो पचास हज़ार भर्तियों की, इसको लेकर कुछ नहीं कह सकते दोस्तों। ये भर्तियां हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, क्योंकि पुरानी भर्तियां भी अभी तक पेंडिंग चल रही है। नई भर्तियों के बारे में कुछ नहीं कह सकते।